Hey guys, आपने सुना ही रहेगा IPS LCD display, AMOLED display, Super AMOLED display So, आज की इस वीडियो में, मैं आपकी सारे doubts को clear कर दूँगा अब पूरा वीडियो लास तक देखते रहे So, मेरे सामने जो smartphone है, वो Redmi Note 7 Pro है जिसकी जो display होगा IPS LCD display है So, देख सकते हो guys, यह जो display है उसका एक image जैसी कि आप ब्लैक पोशन देख सकते हो, जो भी ब्लैक पार्ट है, वो fully black नहीं है हमारे जो display वो pixels पर बना रहता है उसके बिचे बहुत सारे pixel होते है So, जितना जादा pixel उतना अच्छा color आएगा, उतना अच्छा आपका display लगएगा जो pixel होता है, उतना smallest unit रहता है तो लाखो करोडो pixel होते है आपके display में तो various करता है आपके display के size पर So, अभी मैं image के सबसे आपको बताता हो, जो side में image है उसको देखिए जो IPS LCD का रहता है, उसमें जो display से light आता है वो हर एक पूरे display में light रहता है तो यह अभी जो phone है मेरे सामने, वो AMOLED डिस्प्ले है तो basic difference यह है कि जो pixel का light आता है वो AMOLED में खुद का होता है पूरे display लाइट नहीं आता है जो light आता है वो particular एक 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 तो जिसमें जो black part होता है वो समझो light ही नहीं फेकता है यहां पर देख सकते हुआ है जो हमारा black part है AMOLED में वो पूरा ना पूरा black है सबसे best example है आप black wallpaper ले दीजिए दोनों phone में एक AMOLED और एक normal IPS में तो आप उसमें देखोगे कि जैसे black portion रहेगा आप बंद चारू करें तो भी आप पूरा कि बंद दी है इसके वरसे AMOLED डिस्पले महेंगे आते है और साथ यह बैटरी एफिशन्ट होता है जो color production होता है डिस्पले का वह IPS का natural होता है लेकिन AMOLED का attractive vivid color होता है जो हमारे आपको pleasing रखते है इसके लिए AMOLED के colors जादे अच्छे रखते हैं हमें तो Super AMOLED क्या है improved version of AMOLED है जो Samsung बनाता है और थोड़ा सा technology इंट्रडूस करके जो रहता है डिस्पले और पंचियर और 20% efficient रहता है बैटरी और बैटरी सेफ करता है यही सब है तीनों का difference AMOLED, Super AMOLED, IPS होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए शेयर करिए सब्सक्राइब एंड फाइनली थैंक्स पॉर्वर्ट